दुनिया में धोखा होता है, दुनिया में धोखा होता है, वह कौन किसी का होता है। धोखा दे देते हैं अक्सर वही जिन पर भरोसा होता है। धोखा दे देते हैं अक्सर वही जिन पर भरोसा होता है। जिंदगी अपने आप में एक धोखा है, क्योंकि जो कुछ है वह सब यहीं पर मिला और यहीं छूट जाएगा। हम पैदा होते हैं तो कोई माँ बाप बन जाता है, कोई ना जाने कितने रिश्ते पैदा हो जाते हैं, कितने लोग अपने हो जाते हैं। आदमी आंख खोलता है तो उसे स्वयं का जीवन दर्शन होना चाहिए, लेकिन जीवन दर्शन के पहले बहुत सारे लोग नाटककार मिल जाते हैं जो कि अपना अपना हक जमाते हैं, अपने हौसले, अपनी हमदर्दियां बताते हैं। लेकिन इंसान जब जाता है तो अकेला चला जाता है, जीवन भर दौड़ता और खाली हाथ चला जाता है। जीवन भर लोगों के लिए कुछ करता है, लेकिन लोग उसे जला कर आ जाते हैं। और जलाने पड़ोसी नहीं, अपने लोग जलाने जाते हैं, क्योंकि कहते हैं जिसको वो जीवन भर पालता है वही उसको खाक में मिला कर आता है। जीवन भर जिसकी चिंता में जलता है वही बेटा उसे जला कर आता है। लोगों ने गलत नाम के भी अच्छे अच्छे नाम रख लिए, गलत चीजों को भी अच्छा अच्छा नाम रख लिया। जब कोई मर जाता है तो हम कहते हैं उनके फूल सिराने जा रहे हैं। अरे हड्डियों में से कहीं फूल पैदा होते हैं क्या? अरे जीवन को फूल बनाया होता, जीवन को खुशबूदार संगीतमय बनाया होता तो वास्तव में जीवन एक फूल की तरह होता जिसकी सुगंध बात तक रहती। हमारे महापुरुष जितने हुए उनका जीवन एक सुगंध की भांति था, एक जीवन उनका सुरभि की भांति था, संगीतमय था। जो कोई आता था वह आनंद पाता था। लेकिन आदमी यहाँ बेईमानी, चोरी, डकैती, लड़ाई झगड़े करके मर जाता है। और जब भी कोई मर जाता है हम लोग कहते हैं आज उनका देवलोक हो गया, देवलोक हो गया। आपको कैसे पता उनका देवलोक हो गया या नरकलोक हो गया? क्योंकि आदमी जब जिंदगी भर तबाही देकर जीता है तो तबाही में मरेगा तो तबाही पाएगा, क्योंकि जैसे बीज डालेगा वही फल होंगे। लेकिन आदमी लोग गलत फहमियां हमारी, मरने के बाद लोगों को स्वर्ग भेजने की परंपरा सी चल गई है। लेकिन जीते जी स्वर्ग जैसा आदमी जिंदगी जिए, क्योंकि जिंदगी तो आदमी नरक से बदतर जीता है। हाय तौबा में, छीना झपटी में, मार काट में, किसी का बुरा विचारने में, ईर्ष्या में जलता है। जीते जी चिंता सुलगावे, मरत चिता सुलगावे। और चिता में आग लगाने के लिए पड़ोसी नहीं आता, आपका बेटा आता है।
और बेटा भी दूर हो तो उसका इंतजार किया जाता है। मुझे बड़ा दुख होता है जब कोई मरता है तो लोग कहते हैं फलाने को आ जाने दो। मैं सोचती हूँ कोई तो ये हमदर्द होगा, कोई तो इससे कहेगा कि इस देह ने हमारा बहुत काम किया, इस देह को रहने दो। लेकिन लोग रहने नहीं देते, उसे जला देते हैं, क्योंकि आदमी एक अंतर्देशी लिफाफा है। आदमी एक अंतर्देशी लिफाफा है। वैसे भी कहते हैं आदमी क्या है बचपन की बहारों से पूछो, आदमी क्या है बचपन की बहारों से पूछो, आदमी क्या है जवानी के नज़ारों से पूछो, आदमी क्या है लकड़ी के सहारों से पूछो, और आदमी क्या है चिता के अंगारों से पूछो। वास्तव में आदमी कुछ नहीं है। आदमी एक अंतर्देशी लिफाफा से ज्यादा नहीं है जो एक, दो और तीन मोड़ के बाद पोस्त हो जाता है। हमारा पहला मोड़ बचपन होता है, दूसरा मोड़ जवानी होता है, तीसरा मोड़ बुढ़ापे के बाद पोस्त हो जाता है, इन्हें मौत हो जाती है। लेकिन मौत के पत्र भी, किसी के पत्र मौत के बाद मरघट के पत्र होते हैं, मौत के समाचार के पत्र होते हैं, किसी के निर्वाण के पत्र होते हैं। हमारे पत्र मौत के नहीं, महोत्सव के होना चाहिए। हमारे पत्र शमशान नहीं, सिद्धालय के होना चाहिए। हमारे पत्र मरघट के नहीं, मंदिर के होना चाहिए। और मंदिर बाहर से कब तक जाओगे? एक बार अंदर को मंदिर बनाओ तो ये धोखे की दुनिया तुम्हें मार नहीं पाएगी, धोखे की दुनिया तुम्हारे साथ बिगाड़ नहीं कर पाएगी। क्योंकि कितनों ने दिए धोखे मत पूछो, कितनों ने दिए धोखे मत पूछो, वरना अपनों के चेहरे उतर जाएंगे, वरना अपनों के चेहरे उतर जाएंगे। लोग अपने ज्यादा धोखा देते हैं क्योंकि उन पर आप जीवन निछावर कर देते हो। वो मरने के बाद आपको दो गज कफन का टुकड़ा देते हैं। इंदिरा गांधी है, राजीव गांधी है, आप किसी का भी इतिहास उठाकर देखिए, गांधी आदि को किसने, अपने लोगों ने गोली मारी, जो उनके साथी थे पहले उन्होंने गोली मारी। वो बात अलग है कि राजनीति में किसके क्या स्वार्थ रहे, किसके क्या हो सकता है, कोई समस्याएं रही, कोई नीतियां रही, किस लिए किसने गोली मारी, लेकिन लोग अपने ही ज्यादा घात करते हैं। लोग उन दुश्मनों से बचते हैं जो गोलियां चलाते हैं, लेकिन उन दुश्मनों से बचने की कभी कोशिश नहीं करते हैं जो प्यार से तुम्हारे गले पर छुरी चलाते हैं, जो प्यार से तुम्हारे जीवन को मार देते हैं, जो तुम्हें हमदर्दी बनकर तुम पर हमला करते हैं, जो तुम पर वार करते हैं, प्यार के नाम पर वार करते हैं। लोग कहते हैं हम तुम्हें बहुत प्यार करते हैं, अरे कौन किसको प्यार करता है, कितनों ने दिए धोखे मत पूछो। कहते हैं कि वास्तव में चाहे हमारा जैन शासन देखो, चाहे हिंदू शासन देखो, और चाहे राजनीति देखो, हर पहलू पर आपको धोखा ही धोखा मिलेगा। राजा सत्येंद्र हो, काष्टांगार हो, और इन सब ने क्या किया, राजा सत्येंद्र के साथ काष्ठा अंगार ने धोखा किया। और भी कितने लोग महान हुए जिनके साथ लोग धोखा ही करते रहे, धोखे से राज्य पाते रहे, धोखे से हमला करते रहे। लेकिन एक बार धोखे को छोड़कर तो देखो तुम्हारा जिंदगी कितनी सुंदर हो जाएगी। क्योंकि आदमी बेईमानी इतनी करता है, सोचता है बेईमानी से बड़ा आदमी बन जाएगा। अरे बेईमानी से बड़े आदमी तो बन जाओगे, लेकिन भले आदमी नहीं बन पाओगे। क्योंकि कहते हैं जिंदगी सरल हो, सत्य हो और सुंदर हो। जो हम बाहर से देखते हैं, एक व्यक्ति का बेटा मर गया, वो बेटा मरने के बाद बहुत रो रहा था, बहुत रो रहा था, लेकिन मेरे पास आया और बोला आप बताइए मेरा बेटा कहाँ गया होगा। हमने कहा मर गया, आप क्या चिंता करना, कहीं गया होगा, जहाँ की आयु बांधी होगी वहीं गया होगा। बोले एक ज्योतिषी ने तो कहा है कि मेरा बेटा इंद्र हुआ है, और उसके चेहरे पर उसमें तसल्ली थी। लेकिन बोले दूसरा कहता है कि भूत हुआ है, लेकिन मुझे लगता है मेरा बेटा भूत कैसे हो सकता है। आप समझ गए, आप अपने बेटे को बहुत बढ़िया हुआ देखना चाहते हैं, लेकिन उसको मरने के बाद भी और कह रहा था, रोते भी जा रहा था और कह रहा था प्रधानमंत्री का लेटर आया, विधायक आया, ये आया, वो आया। मैंने कहा कि इसमें तुम्हें, इसमें भी अभिमान है, इसमें भी तुम्हें लगता है बेटा मरा है तो मरकर भी तुम्हें सम्मान दिला दे। अरे सोच के देखो, बेटा मरा उसका दुख नहीं है, किस किस के लेटर आए, वो क्या था। इसी प्रकार से हम जिंदगी भर अपने आप को धोखा देते हैं। एक व्यक्ति ने एक कौवे को तीर मार दिया, लेकिन तीर मारा तो कौवे ने क्या जवाब दिया, काग मरा सो ही मरा, मुझे मरा मत जान, और मुझसे पहले तू मरा, असी के मारा बाण। वो कौवा क्या कहता है कि मुझे मारा, तू ये मत समझना मुझे मारा, तूने स्वयं मर गया पहले। तूने यदि ये कहा होता कि ला बाण ला तो मैं उड़ जाता, तूने कहा तलवार ला, मैंने सोचा तलवार से तू मुझे नहीं मार पाएगा, और तलवार के धोखे में तूने मुझे बाण मार दिया। मैं तो मरा तो मरा, लेकिन तू अपने वचनों से मर गया, तूने धोखे से मुझे मारा है। इसी प्रकार से ध्यान रखना, धोखे की जीत भी हार से बुरी होती है और सच्चाई की हार भी जीत से भली होती है। भलाई में हो अगर मौत तो जीने से बेहतर है, भलाई में हो अगर मौत तो जीने से बेहतर है, बुराई का तो जीना मौत के सदमे से बदतर है, बुराई का तो जीना मौत के सदमे से बदतर है। हम जब चाहे पूजा में पढ़ लेते हैं, कपट ना कीजिए कोई, चोरन के पुर ना बसे। तो फिर पुर नहीं बसते हैं तो तुम यहाँ क्या बसाने आए हो, कौन सी बस्ती बसाने आए हो? यहाँ वैसे भी बस्तियां बस्ती कहाँ हैं, बसने के पहले उजड़ जाती हैं। जब जीने का सामान जोड़ते हो तब जीवन समाप्त हो जाता है। जब तक तंबू लग नहीं पाते तब तक उख-, उखड़ने का टाइम आ जाता है। आदमी पचास साल तक कमाता है, बहुत मेहनत करता है, बहुत दौड़ता है, धूपता है, धोखेबाजी करता है, छल कपट करता है, अहंकार करता है, जीने की योजनाएं बनाता है, लेकिन पचास पचपन के साथ शरीर इनकार कर देता है कि अब मैं तुम्हें मंदिर जाने से, पैर काम करने से इनकार करते थे। धीरे धीरे शरीर जीर्ण शीर्ण होता है, बुढ़ापा आ जाता है। कितना भी ब्यूटल, ब्यूटी पार्लर जाओ, लेकिन एक दिन बुढ़ापा अपना झलक दे ही देता है। और जबकि जो कोई आत्मा को सुधारते हैं, सुंदर बनाते हैं, लोग कहते हैं शरीर तो क्या है, मैं कहती हूँ शरीर तुम्हारी प्रतिछाया है, तुम्हारे अंतरंग की प्रतिछाया है। यदि तुम्हारे मन में कोई विकार है, यदि तुम्हारे शरीर में कोई पीड़ा है, तो तुम प्रसन्न चित्त नहीं रह सकते हो, तुम्हारी बोली सुंदर नहीं हो सकती है। इसी प्रकार से हमारे चित्त आज विकारी हो गए हैं। चित्त की वीणा को बजाना नहीं आता है। लोग सिर्फ काम, वासना, ईर्ष्या, द्वेष में, छल कपट में इस वीणा को बजा रहे हैं, जबकि प्रेम, शांति, दया, परोपकार में इस वीणा को बजाओ तो बहुत सुंदर आवाज आएगी। यही जीवन जो मरघट की तरह हो गया, यही जीवन जिसमें बाहर का अंबार लगा लिया है, उसमें अंतरंग की शक्तियां जुड़ेंगी तो तुम्हारा जीवन श्राप की जगह वरदान हो जाएगा, तुम्हारा जीवन फूलों सा हो जाएगा। तुम्हारे पास लोग लाने आने के लिए, तुम्हें देखने के लिए लालायित हो जाएंगे। आपने देखा होगा जो महापुरुष होते हैं उनके जीवन में सुविधाएं नहीं होती हैं, लेकिन शांति होती है। आज हमारे जीवन में सुविधाएं हमने बहुत जुटा ली हैं, लेकिन शांति नहीं है, क्योंकि सभ्यता के युग में हमारी सरलता, सहजता खो गई है, कुटिलता, बनावटी हो गई, हम नाटककार की तरह हो गए। सुबह से आदमी निकलता है, चेहरे पे चेहरे हैं, चेहरे पे चेहरे हैं, दाग बहुत गहरे हैं, और धर्म के नाम पर हम अंधे और बहरे हैं, धर्म के नाम पर हम अंधे और बहरे हैं। सुबह से आदमी कहीं से जाता है, आप चमक दिखती है जो उसके चेहरे पर, ये मत समझना वो वास्तविक सुंदरता है उसकी, वास्तविक सुंदरता नहीं है, वो ब्यूटी पार्लर का या कहें सेविंग का कमाल है, क्रीम का कमाल है, उसके अंदर में कहाँ उजलाहट है। जबकि आदमी अंदर से यदि उजला हो तो बाहर से कोई क्रीम की जरूरत नहीं पड़ती है। कितनी सुंदर बात कही है, एक ही भाव में भी कही है और ईर्यापथ स्तुति में भी कही है कि परमात्मा तुम तो सर्वांग से सुंदर हो, तुम्हें अस्त्र शस्त्रों की, तुम्हें वस्त्रों की जरूरत नहीं, तुम्हें अलंकार और आभूषणों की जरूरत नहीं है, और तुम्हारा दुनिया में कोई शत्रु नहीं है। क्योंकि जो शत्रुता पैदा करता था, जो कर्मों का आवरण हमें धोखा देता था, जो कर्मों के आवरण ने आज तक हमें भिखारियों की तरह भटकाया दर दर, आज उसका पता मिलते ही मैंने उसको नष्ट करने की कोशिश की है। और जब नष्ट कर दी है तो परमात्मा तो जाने दो, धर्मात्मा होता उसका भी कोई शत्रु नहीं होता है, क्योंकि उसकी आत्मिक ऊर्जा, उसका आभा मंडल इतना सशक्त होता है कि उसके पाते हुए आते ही, उसके पास आते ही एक दुष्ट भी सज्जन हो जाता है। आपने देखा होगा, दुष्ट क्या बिगाड़ेगा, इस तन को बिगाड़ेगा, लेकिन मन को नहीं बिगाड़ पाएगा, क्योंकि धर्मात्मा का मन कंट्रोल में होता है। वह जानता है कि किसी ने मेरे साथ बुरा किया होगा तो बाहर से बुरा कर सकता है, मेरा कुछ नहीं कर सकता।